हेलो फ्रेंड्स, पता नहीं क्यों पिछले कई दिनों से एक या दो ही व्यूज़ आ रहे हैं, बट कोई बात नहीं फ्रेंड्स, मैं जो दो तीन बच्चे देख रहे हैं उसके लिए तो वीडियो बनाऊंगा ही। तो देखो, in figure X Y and X dash Y dash are two parallel tangent to a circle with centre O, यानी कि हमारा एक circle दिया हुआ है पहले तो ओ सेंटर वाला, फिर क्या बोला है X Y X dash Y dash, ऐसे दो टेंजेंट दिए हुए हैं पैरेलल में, ठीक है। उसके बाद क्या है देखो, अनदर टेंजेंट ए बी, यानी कि एक दूसरा भी टेंजेंट है, अनदर यानी कि दूसरा वाला, ये वाला देखो, ये ए और बी, ऐसा कोई टेंजेंट है पॉइंट ऑफ अ कॉन्टैक्ट सी, यानी कि अपने circle को सी पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है। ये एक्स वाई को A point and X dash Y dash को बी पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है, यानी कि ये एक्स वाई को ये अपना जो टेंजेंट है ना, ये ए पॉइंट पे और ये एक्स डैश वाई डैश को बी पॉइंट पे टच कर रहा है, ऐसा हमें फिगर में दिया है। अब हमें प्रूव क्या करना है, देखो ए ओ बी 90 डिग्री है, ये प्रूव करना है। तो सबसे पहले देखो ए ओ और बी, ये हमें 90 डिग्री प्रूव करना है। तो सबसे पहले हमें ये चीज़ तो पता है कि ये अपना टेंजेंट, ये अपना circle, जब हम circle और ये पॉइंट ऑफ कांटेक्ट को एक जोड़ देंगे तो ये क्या बन जाएगा हमारा 90 डिग्री, सिंपल। तो देखो जोड़ देते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, मैंने क्या किया, ये अपने ओ सेंटर और ये पॉइंट ऑफ कांटेक्ट, इन दोनों को जोड़ दिया, तो ये मुझे क्या 90 डिग्री मिल जाएगा, ये भी 90 डिग्री, ठीक है। अब ये तो हमको पता है, अब हमें ढूंढना क्या था, ए ओ और बी। तो ये पूरा मुझे पता है, पूरा का पूरा क्या होता है 180 होता है, उसमें से मैं ये और ये, ये दो पोर्शन निकाल दूँ तो मुझे ये दोनों मिल से मिल जाएंगे ना, तो उसी को हम ये बोलेंगे अपना ये वाला आंसर, ठीक है। तो पहले थोड़ा नाम दे देते हैं, इस वाले को 1, इस वाले को 2, इस वाले को 3, इस वाले को 4। ये हमारा एंगल 1 2 3 4, पूरा 180 है ना, उसमें से ये दोनों निकाल देंगे और ये दोनों मिल जाएंगे, ठीक है। अब देखो हमें एक प्रॉपर्टी याद करनी पड़ेगी, हम लोग को पता है थियरम नंबर 2 10.2, ये हमारा Circle, Circle के बाहर का ये एक पॉइंट पी। अब इस Circle पे हम दो ही टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एक और दो, सिर्फ दो ही ड्रॉ कर सके, तीसरा नहीं ड्रॉ सक, ड्रॉ कर सकते, ठीक है ना, आपको पता है। अब ये दोनों टेंजेंट है ना, उसकी लंबाई सेम ही होगी। आप कितने भी ऐसे एग्जाम्पल ले सकते हो। ये हमारा Circle, ये पॉइंट, ये हमने दोनों के दोनों टेंजेंट ड्रॉ की, ये दोनों टेंजेंट की लंबाई सेम ही होगी, ठीक है। सेम एज इट इज़ यही कंसेप्ट हमें को यहाँ लगाना है। देखो ये हमारा Circle है, Circle के बाहर का ये पॉइंट ए है, ए पॉइंट पे हमारा दो टेंजेंट निकल रही है, देखो ए पी ए सी, तो ये दोनों की लंबाई सेम होगी, ये दोनों की लंबाई सेम होगी। सेम एज इट इज़ यहाँ पे देखो ये पॉइंट बी, तो ये बी सी बी क्यू, ये दोनों की लंबाई सेम होगी। ये देखो यही तो कॉन्सेप्ट लग रहा है पूरा का पूरा यहाँ पे, ठीक है। ये हमारा Circle, Circle के बाहर का ये पॉइंट बी, और बी से हमारे ये टेंजेंट निकाली, ये दूसरी टेंजेंट, यानी कि ये और ये दोनों की लंबाई सेम होगी, ठीक है। सबसे पहले हम अपने एग्जाम्पल में रोड मैप कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले काम कैसे करेंगे, तो ये जो ट्रायंगल है ना ए ओ पी और ए ओ और सी, ये दोनों ट्रायंगल हम कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे। ये दोनों ट्रायंगल, ठीक है, ये वाला और ये वाला, सेम एज इट इज़ हम ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल, इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे। पहले हमें ये काम करना है, ठीक है। तो ऐसा लिखा जाएगा इन ट्रायंगल, देखो कौन सा ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है, तो ए ओ और P, A O P and दूसरा ट्रायंगल ए ओ और सी, ये ट्रायंगल दूसरा हमारा ए ओ और सी, इन दोनों को हमें कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। तो देखो प्रॉपर्टी तो हमें पता है कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने की, हमें तीनों की साइड सेम लानी पड़ेगी, यानी कि तीनों की तीनों साइड देखो, ये दोनों साइड तो मैंने आपको अभी ही बताई क्या सेम ही होगी, A P equal to A C, तो यहाँ पे लिखेंगे A P equal to A C. क्यों? क्योंकि ये दोनों क्या है, टेंजेंट, टेंजेंट है।
from A, A point से निकलने वाली टेंजेंट है ये दोनों के दोनों, इसलिए हमें सेम लिखी हमारे थ्योरम नंबर टू की मदद से। अब देखो ये और ये ओ सी ओ पी दोनों की दोनों सेम होगी, क्यों? क्योंकि ये Circle की रेडियस ही है देखो, इसलिए यहाँ पे लिखा जाएगा O P equal to O C, हमारे Circle की रेडियाई है, रेडियाई ऑफ Circle. अब देखो ये जो हमारा परपेंडिकुलर है वो ओ ए दोनों में कॉमन ही है। देखो ये ट्रायंगल में देखो और ये ट्रायंगल में देखो, दोनों ट्रायंगल में ये ओ ए तो कॉमन ही है, तो यहाँ पे लिखेंगे O A equal to O A common, ठीक है। तो देखो अब तीनों की तीनों साइड इक्वल टू में आ गई, तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल क्या कॉन्ग्रुएंट है। तो यहाँ पे लिखा जाएगा triangle A O P congruent है ट्रायंगल ए ओ सी के, ठीक है, बाय क्या एस एस एस, तीनों की तीनों साइड सेम हो गई इसलिए। अब देखो ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए तो उनके एंगल भी सेम होंगे, तो देखो ये एंगल और ये एंगल सेम, ये एंगल और ये एंगल सेम, ये एंगल और ये एंगल सेम, तो ये ए और टू, एंगल नंबर वन और एंगल नंबर टू, ये दोनों सेम हो गए। तो यहाँ पे लिखा जाएगा बाय सी पी सी टी, ठीक है फ्रेंड्स, आपको यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया होगा, क्योंकि इसके बाद जो करना है ना वो सेम एज it is है, कॉपी टू कॉपी। ठीक है फ्रेंड्स, हमें क्या किया, ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल, ये दोनों को हमें कॉन्ग्रुएंट प्रूव करवाया, ये देखो, और कॉन्ग्रुएंट प्रूव करवाया और फिर लिखा कि ये दोनों सेम होंगे, यहाँ पे बाय सी पी सी टी लिखा। ठीक है, अब सेम एज it is हम नेक्स्ट काम करेंगे। देखो ये B O C B O Q, ये दोनों ट्रायंगल अब हम कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे, जिससे क्या मिलेगा आपको पता चल गया होगा, ये दोनों इक्वल टू में आ जाएंगे। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे इन ट्रायंगल, आपको थोड़ा सा दिखेगा, देखो B O C B O C equal to, no no equal to नहीं, and triangle B O Q, बी ओ क्यू, ये दोनों ट्राइंगल है। अब हम उसे देखो कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे। पहले तो ये साइड देखो बी सी और बी क्यू दोनों सेम, क्योंकि टेंजेंट फ्रॉम बी है। B C equal to B Q, क्योंकि ये दोनों की दोनों क्या है, टेंजेंट है, बी से निकल रही है। यहाँ पे लिखेंगे टेंजेंट फ्रॉम बी। अब देखो ओ सी ओ क्यू दोनों क्या है, रेडियाई है, तो यहाँ पे लिखा जाएगा O C equal to O Q, यहाँ पे दोनों की दोनों क्या है, रेडियाई। अब देखो ये ट्राइंगल में ये अपना परपेंडिकुलर ओ बी, ये भी ट्राइंगल है और उसका भी परपेंडिकुलर ओ बी, दोनों सेम ही है, कॉमन। तो यहाँ पे O B equal to O B क्या हुआ, कॉमन। तो देखो आप तीनों की तीनों साइड सेम आ गई, तो दोनों तीनों की तीनों साइड सेम आ गई, यानी ये दोनों क्या कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो गए। यहाँ पे लिखा जाएगा B O C congruent B O Q, ठीक है। अब देखो ये ट्रायंगल ये ट्रायंगल दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए, तो अब आप ऐसा लिख सकते हो कि ये दोनों एंगल सेम, ये दोनों एंगल सेम, ये दोनों एंगल भी सेम होंगे, यानी फोर और इक्वल टू में थ्री होगा, angle four equal to angle three, ऐसा angle four equal to angle three by C P C T. यहाँ पे लिखेंगे S S S side side side, तीनों की सेम है इसलिए हमें कॉन्ग्रुएंट बोला। अब देखो एंगल वन एंगल टू दोनों सेम है, angle three and angle four दोनों सेम है। अब हमें पता है, अपनी थोड़ी सी दिमाग लगाएंगे। देखो ये four one two three four चारों के चारों के हम सम करेंगे ना तो हमें पता है वन एटी ही होगा, ये पूरा का पूरा वन एटी। तो यहाँ पे लिखेंगे देखो angle one angle two angle three angle four सभी का मैंने सम कर दिया तो क्या वन एटी होगा। हम ये इतना तो पता है हमें। यहाँ पे देखो ये पूरा का पूरा वन एटी होता है। अब देखो ये हमें प्रूव करने के लिए ए ओ और बी टू और थ्री ये दोनों एंगल चाहिए, ये दोनों नहीं चाहिए, तो इसकी जगह पे मैं इसकी वैल्यू रखूँगा वन की जगह पे। देखो वन की जगह पे मैं उसकी वैल्यू जानता हूँ एंगल नंबर टू, तो वन की जगह पे मैं एंगल नंबर टू लिखा मैंने, प्लस थ्री चाहिए, फोर नहीं चाहिए तो फोर की जगह पे मैं उसकी वैल्यू रखूँगा थ्री, ठीक है, और ये तो वन एटी था ही। अब देखो two bar angle number two plus two bar angle number three equal to one eighty. यहाँ पे दोनों में से टू कॉमन निकालेंगे, angle two plus angle three one eighty, और यहाँ पे टू को नीचे लाएंगे यानी angle two plus angle three one eighty divided by two, यानी क्या नाइनटीन आ गया। अब देखो हमें जो प्रूव करना था वो इनडायरेक्टली प्रूव हो ही गया। देखो एंगल टू और एंगल थ्री क्या नाइन्टी डिग्री हुआ, एंगल टू और एंगल थ्री क्या दोनों का सम नाइन्टी डिग्री हुआ, यानी कि ये पूरा नाइन्टी डिग्री हो गया। तो हमें यहाँ पे प्रूव कर दिया एंगल नंबर टू और एंगल नंबर थ्री क्या था। देखो आप देख सकते हो angle number two angle number three हमारा ए ओ और बी था। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एंगल ए ओ बी, हमने नाइन्टी डिग्री प्रूव कर दिया, ठीक है। यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में ऐसे लिख सकते हैं हेंस दी प्रूफ, ठीक है।